अर्विंद कुमार जी स्वागत है आपका नमस्ते वार्ब जी नमस्कार अलो जी बताईए सवाल करिये मेरे वाइप है नहीं इनको पहला बच्चा हुआ था तो इनका वो गठना पानी पीने थी तो पेट पड़ा सभास आ गया जी और अभी पेट वैसे यह कम नहीं होता तिसके लिए क्या कर अब इस्तर महिलाओं को बच्चा होने के बाद पेट बढ़ जाता है और उनका ज़रूर बढ़ता है जिनको आपरेशन से बच्चा हो तो उससे बच्चने के लिए एक अच्छा सा नुस्खा है इस्तमाल करें जीरे का सिर्का जीरा जो आता है उसका सिर्का जीरे का पानी नहीं जीरे का सिर्का वनेगर जीरे का विनेगर दो दो चमज दो तीन बार पिलाएं उनकी चर्बी उनका पेट उनका वेट के लिए काफी फाइदेमन हो सकता है जी अगले कॉलर है चतीज गर से राम स्वागत है आपका जी नमस्कार सर जैहिन स्वागत है राम जी आपका मैं तीजे राम बुल जाओं कर रिस चार बान होगा दें रखाय जाते हुए तो मेरा क्या है तार सालोग एजिश्टर के हुँ मैं और बागी तो आपके पाके बहुत अच्छी या गोन मोरिदा एक खा चिता हूं एक तर खा चिता हूं अभी जैतिन के नमाद और बहुत अच सकता है अच्छी होता है। height tief कि सब्साम नहीं कि सब्सास जेतीनzlich क्या पर शीम सब 80 गायर सकते हूं तो अच्छी आपी जान नहीं होता है। absorbing और शीट है। और अजीए तो ताहम जान नहीं किस्टे इस आएदीन नहीं किस्टे सब इस 열ता है। कर इसकी बार जानकारीन का अगर जलन होती है और किसी सूरत फाइदा नहीं होता तो एक आती है लाजवन्ती लाजवन्ती आदा चमच या एक चमच दूद में मिलाएं और जल्दी जल्दी हिलाएं उसको चमच से नहीं तो इसकी गाठे पड़ जाती है और दूद में मिला लें गाठ ना पढ़ने दें और यह पूरे दूद कोई पी लेती है और इतनी सी डालेंगे तो इतनी हो जाती ह और एक चुटकी इसमें नमक जैतुन मिला दें और ये रोज आप एक खुराक लिया करें बस काफी आपकी पेशाप की जलन के लिए दूसरी बातों में तो आपको फाइदा है ये नस्वाप शुरू कर सकते हैं अगले कॉलर है हमारे साथ, स्वागत है आपका जी सत्यवती जी नमस्कार मैं आपका स्वागत है ये तो मेरा शाल का लड़की का लड़का है वो अकड़ाता है अटक लागती है बोलता हुआ साथ बोलता है पर अटक लागती है और दूसरा स्वाल है जी मैंने आप से गोन मोरिंगा और गोन श्यमगा था और मैं खा रही हूँ दे दो महिने हो जाँगे जी पहली ताइम को पर लेकिन मेरा दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है मैं बहुत दर्द पहन कर रही हूँ पर आपकी बातों को बिश्वास है कि खाते रहो और आम लगेगा खाते रहो पिर आपकी टीन से एक बाई ने फोन किया था जहांके दवाई मंगा इसे दर्द कहां पर ज्यादा हुआ है आपको उल्यामो सजीतागी से निचने चैन damals और सारे पैर सन हो जया है आज भी में माला करती हूँ ना परमातमा की माला करती हूँ इसमें कि खोस ज़ता है ज्युक्न हो सन होग जया है और टीक्रा क्लरा है मेरा कि में आपको घघवान विमांती हूँ तो मेरे एक परसन का उत्तर दीजिए, मेरे संचा का समाधान कीजिए, कौन गर्मा का पिता है, कौन बिच्छों की मार, संकर का दादा कौन है, हमको दे बता अब भगवान के समान मानते हैं हैं आपको तो मेरे परषनों का उप्तर दीजिए मैं टीवी के आगा नहीं बैटी हूँ मैं दूर बैटी हूँ दीछे कमरे में चीके अब आप टीवी के आगे बैट जाएए आवाद बढ़ा लीजे और आप एक देवी के समान हैं और भगवान की बहुत पसंदीदा महिला हैं और जिसको भगवान जादा पसंद करता उसे आजमाता भी जादा है आपका दर्द बढ़ गया है दवा से ही बढ़ा है और द हैं कैपसूल वो भी ले सकते हैं बस दो तीन बातों को ख्यार लगए हैं वेस्टन टॉयलिट अगर इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं ऐसे कुर्सी वाला शोचा ले तो जरूर इस्तेमाल करें बहुत महनती है तो महनत कम कर दें वजन बिलकुल ना उठाएं और एक महीना और कम में इलाज करें दर्द किसी किसी को सो में एक दो लोगों को दर्द बढ़त के कम होता है और जिन लोगों को दर्द बढ़ जाता है वो बहुत शिकायत करते हैं आप तो शिकायत भी नहीं कर रहे हैं आप बहुत ही सहयम वाली महिला हैं बस चार-पांच दिन दर्द की दवा के साथ आप ये दवा लें तो फाइदा होना मुम्किन है छी साल का एक बच्चा है जो हक लाता है हाँ उस बच्चे को काली मिच पीश का रख लीजे उबारिक पाउडर और आधी चुटकी काली मिच का पाउडर और एक चमच हनी यानि शहद में मिला कर रोजाना एक बार सरूर खिला दिया करें बच्चे का ठीक होना मुम्किन है बुरादाबाद से हैं परवीन कपूर जी स्वागत है आपका जी सवाल कर लिजे सर मेरे को इस तर्मीं की प्रवबला में देप्रेशन की सिप्राइट है अब मेरी वाइट की जो रहा है वो कोट की शेक्स ने उसको भी देप्रेशन की प्रवबला में उसका बात आता है हर एक आदमी को डेप्रेशन है आजकर कभी सोचता हूं मुझे भी अक्सार डेप्रेशन हो जाता है और जैसे दुनिया के हालात होते हैं जैसे घर के हालात होते हैं डेप्रेशन का आनाते हैं जो भी आदमी जिम्मदार है वो सोचता ज्यादा है और उस सोच से निकल कर आन चाहिए कभी कभी हम डीप सोच कर वह ही रह जाते हैं और भगवान पर भरोसा करें कोई भी परिशानी आये तो उसमें कोशिश करें जितनी भी आप कर सकते हैं बाकी सब भगवान पर छोड़ दें अगर उसमें काम्यावी नहीं मिली तो उसमें भी इत्मिलान रखें कि आज धनिये का पौड़र, रोज आना दो बार खाए, धनियां तो आप जानते हैं, धनिये का पौडर एक चमश खाकर, और एक चुटकी, नमक, जैतुन, दो गिलास पानि मिलाकर, ये पानी पी लिया करें, दिन में एक बार या दो बार, सुवए और रात को सोते वक्त, आप दोनों को फाइदा होना मुम्किन है हाकीम सब जो बात इन्होंने कही कि डिप्रेशन फिर नीद नहीं आती उपर से गुसा बहुत जादा आता है तो ये तीनों चीजे ही अगर किसी भी व्यक्ति को हो गई है तो वो तो वैसे ही बिमार ही है दीप तो सब समझदार लोग जाते हैं डीप कोई भी पागल आदमी नहीं जाता है समझदार आदमी जाता है जी और इतनी परिशानिया हैं दुनिया में समाज में घर में हर घर में कोई ना कोई परिशानी फसाद आपस में रडाई जगड़े और कोई इतनी किसम की परिशान हैं कि आद्बी गिन भी नहीं सकता हमें अपने हलात में जीना चाहिए जिसे हलात हो वैसा हो जाए और भगवान का शुकर वाला ज़रूर हो जाद तर लोग वो डिप्रिशन में जाते हैं जो भगवान का शुक्र नहीं करते लिकि जिस हाल में भी भगवान रखे कि अगर वो हमें दोवेस्ट की रोटी हलाल रोजी रिश्वत वाली नहीं मेहनत वाली और हकवाली हलाल वाली दे रहा है तो उसका बहुत बड़ा करम है बस ये रोटी ही सच्चाई है जिन्दगी की बाकी पढ़ेगा नहीं आदमी तो चल जाएगा और घर नहीं होगा तो फुटपात पैस हो जाएगा और हर चीज़ को आप कवर कर सकते हैं अगर रोटी नहीं है तो जी नहीं सकत है अगर भगवान रोटी दे रहा है दोवत की इज़त से समझ लिजए उसकी बहुत बड़ी इनायत है अब आपको जो कुछ चाहिए तो जो कुछ भगवान ने दिया है उसका शुक्र करें अगर आपने यहां से दिल से भगवान का शुक्र किया भगवान को राजी कर लिय तो जो चाहोगे, भगवान आपको दे सकता है, लेकिन आप किसी का दिल नहीं दुखाएं, माबाप की सेवा करें, जिसका जो हक है, उसको वो हक दें, किसी का हक ना मारें, गरीमों से महबत करें, और इन बातों से भगवान राजी होता है, और जिसने भगवान को राजी कर ल वो भगवान से हर चीज ले सकता है जो उसके लिए मुश्किल हो और नामुम्किन हो ये मेरा अपना तजर्बा है तो प्रवीन जी देखे परिशानी आपके साथ आपकी वाइफ के साथ बहुत जादा है यकीनन हम ये समझ सकते हैं आपकी तकलीव को लेकिन देखे एक खुबसूरत सा मैसेज आप तक पहुंचाया है हकीम साहब ने और आपको नुसका भी बता दिया गया है तो उमीद कि आप दोनों बहुत जल्दी बहुत बहुत बहतर हो जाएं अगले कॉलर है सहरनपूर से नरेश जी स्वागत है आपका जी सर मेरा लैटनिंग में पून आवागी है त्रीकर नरेश जी देखिए नसका लिख वीजे और बनाईए और इस्तमाल करिए एक तो आप ऐसी चीजे खाय करें जो असानी से हज़ब हो जाए मेहाना और एक निसका है वो बना लें दिख कत्था जो पन्वाडी पान पर कत्था लगाता है ना कत्था ही सा होता है वो कत्था ले सो ग्राम सुकावा मिलता है कत्था सफेद कहते है कत्था सफेद सो ग्राम ले ले कथा सफेद 100 ग्राम और लाजवंती 100 ग्राम इस सब गोल की भूसी 100 ग्राम और गान मोरिंगा सफेद यह नकली बहुत मिलता असली लेना सफेद गान मोरिंगा और धनिया 100 ग्राम इन सब को खूब बारिख पॉडर बनाएं और दो गिराम सुबा काएं दो गिराम शाम को एक एक कब दूट से काने से पहले काएं तो बहुत बहतर है या इनकी गोलियां बना लें इस पाउडर की और काबली चैने की बराबर गोलियां बना लें और दो गोली सुबा नाष्टे से पहले दूद के साथ दो गोली शाम को लिए तो जितना नुस्का मैंने बताया है इतना नुस्का आपने बनाया तो इसके खत्म होने से पहले आपकी अच्छा होना मुमकुन है इम्राना हमारे साथ जुड़ गई है स्वागत है आपका कि ये जी बताए ये आ औरिया आपके आवाज आस्लाबकुम आ वालएकुम असलम ऐना आ कि आ विच नकों मुझे ना जैसे दसका तोड़ा पुंड नगरा इसलम उंग जाती है पी दुका मुधनाह यह कितनी उमर है इंभान। आपकी अच्छा बच्छा देखिए ये मरस जिसको होता है उसमें कुछते मुदाफियत यानि इम्मुनिटी की कमी होती है और अगर इसका इलाज पांचे महीने किया जाए तो फाइदा मुम्किन है बशरते के आप खटी चीजे और ठंडी चीजें भी छोड़ दें इलाज के दोरान तो उसका इलाज मैं बताता हूँ आप लिख लीजे अगर आपके पास कलम है और कौपी है तो आपके बड़ा काम आएगी देखिए सपिस्तान एक दवा है जिसको असाल जबान में लिसोड़ा कहते है यनि लिसोड़ा 100 ग्राम और उनाब 100 ग्राम और अलसी 100 ग्राम सपिस्तान उनाब अलसी 100 ग्राम खरीदें उनाब की गुटली निकाल कर फैकनी पड़ेगी और इसमें 30 ग्राम पीपले जो हमारे किचन के गरम मसालों में पाई जाती है पीपला मूल भी कहते है हिंदी में पीपले इसमें 30 ग्राम मिला के पाउडर बना ले अब ये एक चम चमच सुबह खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं गरम पानी या गरम गरम चाय के साथ आप सुबह निहार मुझे और रात को सोते वक्त एक चमच इसका छोटा चाय का चमच भरके खाया करें आपको फाइदा होना मुमकिन है लेकिन 6-7 महीने लगातार लेनी होगी उखट चीजे बिलकुल तरक कर दें बिलकुल नकाएं तो फाइदा मुमकिन है जे